चैनल में स्वागत है आपका। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि Personal Hygiene क्या होती है और इसी वीडियो में हम पढ़ेंगे कुछ टिप्स जिसके कारण हम अपनी Personal Hygiene को मेंटेन करके रख सकते हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं Personal Hygiene का इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि hygiene क्या होता है। Hygiene term has been derived from a Greek word Hygeia, meaning goddess for health. Means जो hygiene है वो एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है। वो ग्रीक वर्ड है हमारा हाइजिया। हाइजिया का मतलब होता है गॉडेस फॉर हेल्थ, मीन्स सेहत का देवता। सेकंड पॉइंट है इसमें hygiene and health are interconnected. Means जो hygiene होती है और जो हेल्थ होती है वो दोनों इंटरकनेक्टेड होते हैं, मीन्स एक दूसरे से संबंधित होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसमें hygiene refers to the condition and practices that helps in maintaining good health and preventing the spread of diseases. Means जो hygiene है वो रेफर्स करता है हमारा ऐसी कंडीशंस को, कुछ एक ऐसी प्रैक्टिस को जिसके कारण हम जो हमारी हेल्थ है उसको अच्छा रख सकते हैं और हम डिसीज़ को स्प्रेड होने से बचा सकते हैं। तो hygiene उसे रेफर करता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसमें the rules of keeping yourself and things around you clean in order to prevent disease. Means एक ऐसा रूल जो हमें खुद को और जो हमारे आस पड़ोस की चीज़ें होती हैं उसको क्लीन करने का ऑर्डर या डिसीज़ को रोकने का जो रूल होता है उसे भी हम hygiene कह सकते हैं। अब हम देख लेते हैं tips for Personal Hygiene. Means वो कौन-कौन सी टिप्स हैं जिसके कारण हम अपनी Personal Hygiene को मेंटेन करके रख सकते हैं। तो फर्स्ट आता है इसमें टेकिंग डेली बाथ। मीन्स कोई भी पर्सन है उसको डेली बात करनी चाहिए, मीन्स उसको डेली सुबह उठकर नहाना चाहिए, क्योंकि पर डे कोई भी व्यक्ति है वो बाहर घूमने जाता है या कहीं पे भी निकलता है तो उसकी बॉडी पर कुछ ना कुछ जर्म्स उत्पन्न हो जाते हैं, तो उनको क्लीन आउट करना ज़रूरी होता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति को डेली बाथ लेनी चाहिए। सेकंड आता है इसमें रेगुलर टॉयलेट हैबिट। मीन्स कोई भी व्यक्ति है उसको डेली अपनी हैबिट बनानी चाहिए जिसके कारण वो टॉयलेट डेली जाए। टॉयलेट डेली जाने का मतलब है कि जो उसका बाउल मूवमेंट है वो प्रॉपरली होता रहे और किसी भी पर्सन को अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा वाटर का यूज़ करना चाहिए, तभी वो अपना जो बाउल है उसको क्लीन आउट कर सकता है, मीन्स जो पेट है तभी साफ़ हो सकता है। नेक्स्ट आता है इसमें washing hand before eating, means किसी भी व्यक्ति को खाना खाने से पहले अपने हाथ साबुन वगैरह से धोने चाहिए, तभी उसको उसके बाद खाना खाना चाहिए। नेक्स्ट आता है इसमें क्लीनिंग द टीथ, मीन्स कोई भी व्यक्ति है उसको अपने पर डे में दो बार अपने दांत साफ करने चाहिए, एक मॉर्निंग में और एक इवनिंग में सोने से पहले दांतों को क्लीन करना चाहिए। नेक्स्ट आता है washing hair, cleaning eyes, nose, ear and nails, means कोई भी व्यक्ति है उसको हफ्ते में दो बार या पर डे अपने बालों को साफ करना चाहिए और अपनी आंखों को भी क्लीन आउट करते रहना चाहिए। नोज़ क्लीन करनी चाहिए, ईयर क्लीन करनी चाहिए और जो अपने नेल्स है उसको काटते रहना चाहिए, because जो जर्म्स होते हैं सबसे ज़्यादा इन्हीं जगह पर ज़्यादा उत्पन्न होते हैं, इसलिए इनकी वॉशिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नेक्स्ट आता है इसमें washing and cleaning feet on returning home, means जैसे कोई भी व्यक्ति अपने घर को वापस आता है तो उसको अपने पैरों को साफ करके उसको क्लीन करना चाहिए और वो कब करना चाहिए, जब वो घर को वापस आता है, because अगर बाहर जा रहा है तो कुछ ना कुछ जर्म्स है वो उत्पन्न हो जाते हैं। तो जैसे ही वो घर में वापस आता है तो सबसे पहले तो अगर उसको अपने पैर साफ करने हैं तो गर्म पानी से वो वॉशिंग एंड क्लीनिंग करनी चाहिए। नेक्स्ट आता है इसमें बैलेंस डाइट, मीन्स कोई भी व्यक्ति है उसको अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट की प्रॉपर मात्रा, न्यूट्रिएंट, मिनरल्स, ये सभी प्रॉपर मात्रा में उसको लेने चाहिए। बैलेंस डाइट क्या होती है इसके लिए मैंने पहले ही वीडियो अपलोड कर रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से बैलेंस डाइट को देख सकते हो। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें रेस्पिरेटरी hygiene, मीन्स कोई भी व्यक्ति है अगर वो खांसता है या छींकता है तो उसको रुमाल का यूज़ करना चाहिए ताकि जो जर्म्स हैं वो किसी और व्यक्ति के ऊपर ना जाएं। नेक्स्ट आता है एक्सरसाइज। किसी भी व्यक्ति को डेली सुबह उठकर एक्सरसाइज व्यायाम करने चाहिए या योगा वगैरह कर लेना चाहिए ताकि जो उसकी बॉडी है वो प्रॉपर वर्क करती रहे। नेक्स्ट आता है रेगुलर स्लीप एंड रिलैक्सेशन। कोई भी व्यक्ति है उसको छः से आठ घंटे पर डे सोना चाहिए ताकि उसकी नींद है जो पूरी हो जाए और उसकी बॉडी को रिलैक्सेशन मिल जाए। और लास्ट में मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आपको अपनी लाइफ में न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए, ऐसे प्रोडक्ट जो कि न्यूट्रिशनल रिच होते हैं। तो ये थी Personal Hygiene, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आई होगी। So thank you for watching.